कांग्रेस ने पार्टी के अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी ने अध्यक्ष पद के छोड़ने की पेशकश की है। वहीं पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह और वरिष्ठ नेता ए के एंटनी ने उनसे पद पर बने रहने को कहा है। इसके अलावा पार्टी के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने नेतृत्व को लेकर 23 नेताओं द्वारा सोनिया को भेजी गई चिट्ठी को भाजपा के साथ मिलीभगत करार दिया है, जिस पर पार्टी के वरिष्ठ नेता कपिल सिब्बल और गुलाम नबी आजाद ने प्रतिक्रिया दी है। वहीं ए के एंटनी ने राहुल गांधी से पार्टी की कमान संभालने का अनुरोध किया है। बता दें कि राहुल के बयान में पार्टी के वरिष्ठ नेता गुलाम नबी आजाद ने कहा कि यदि राहुल गांधी का भाजपा के साथ मिलीभगत वाला बयान साबित हो जाता है तो वो अपने पद से इस्तीफा दे देंगे। राहुल पर कपिल सिब्बल ने भी पलटवार किया है। सूत्रों के अनुसार बैठक में राहुल गांधी ने कहा कि ऐसा यानी कि पार्टी नेतृत्व में सुधारों के लिए सोनिया गांधी को पत्र भाजपा के साथ मिलीभगत की वजह से किया गया। इस पर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता कपिल सिब्बल ने जवाब देते हुए कहा कि पिछले 30 सालों में हमने कभी भी किसी मुद्दे पर भाजपा के पक्ष में बयान नहीं दिया। इसके बावजूद हम भाजपा के साथ मिलीभगत कर रहे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक सोनिया गांधी ने रविवार को भी पार्टी के नेताओं से नया अध्यक्ष खोजने को कहा था। राहुल गांधी पहले ही पार्टी अध्यक्ष की जिम्मेदारी लेने से इनकार कर चुके हैं। 2019 के लोकसभा चुनाव में पार्टी की हार के बाद उन्होंने इस पद से इस्तीफा दे दिया था। तब सोनिया ने अगस्त में एक साल के लिए अंतरिम अध्यक्ष पद की जिम्मेदारी संभाली थी। हमारी न्यूज़ आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी सारी अपडेट्स आपको मिलती रहें।